बताता हूं। Hypothesis, Hypothesis एक वर्ड बार बार यूज हो रहा है तो Hypothesis मैं सोच रहा हूं कि प्रॉपरली एक्सप्लेन ही कर देता हूं। Hypothesis एक अनप्रूवन स्टेटमेंट को बोलते हैं। जब आप Physical world पढ़ोगे तो कुछ ही टर्म्स आने गिने चुने तो आपको जान लेने चाहिए। इसकी scientific knowledge non scientific knowledge से डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक वर्ड यूज होगा बार बार, और वो है Hypothesis. क्या होता है Hypothesis? देखिए, Hypothesis एक अनप्रूवन स्टेटमेंट है। मैं मान लीजिए मैंने एक ऑब्जर्वेशन किया, मान लीजिए मैं ही न्यूटन हूं और मेरे सामने ये एप्पल ऐसे गिर रहा है, मेरे सर पे गिरा, और मैंने बोला कि अर्थ ने इसको ग्रेविटी की वजह से खींचा, तो अभी मैंने प्रूव नहीं किया, तो it's an unproven statement. तो ये एक Hypothesis है, सिंपली एक Hypothesis है। अब इस स्टेटमेंट को लेके मैं खुद एक्सपेरिमेंट करूं, हजार लोग और एक्सपेरिमेंट करें और जनरेशंस ऑफ साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट करते रहें, और अगर ये हमेशा सही पता चलता रहे, सही ही रहे, इसका कोई फॉल्सिफिकेशन ना हो, तो it becomes a law, then it will become a Newton's, then it then it has become Newton's law of gravitation, तो जो मैं बात कर रहा था। तो Hypothesis लॉ के पहले का एक स्टेप होता है। कोई भी Physics में लॉ बनने से पहले, Newton's law of gravity, gravitation, gravity का लॉ या कूलम्स लॉ या न्यूटन सेकेंड लॉ, कोई भी लॉ बनने से पहले, उससे पहले का जो स्टेप होता है वो Hypothesis होती है। Hypothesis is a step above या बिफोर द लॉ। तो Hypothesis एक अनप्रूवन स्टेटमेंट है, ऐसा बोल सकते हैं कि एजम्पशन है बिटवीन द वेरिएबल्स। अब एक चेक करोगे, आपने कोई ऑब्जर्वेशन देखा, भाई आपको कोई गेम नहीं पता, जैसे मान लीजिए चेस का गेम चल रहा है और आपने चेस का गेम एज ए ऑब्जर्वर दो लोग खेल रहे हैं और आप एज ए प्लेयर, आप, आप एज ए ऑब्जर्वर बैठे हो, दो प्लेयर खेल रहे हैं, तो आपको लॉ नहीं पता है। आपको जैसे पॉन हो गया, सिपाही, उसके बारे में नहीं पता, आपने अभी तक सिर्फ देखा है कि वो आगे एक स्टेप आगे चलता है, सिर्फ इतना पता है कि वो एक स्टेप आगे चलता है। और बाद में फॉर एग्जांपल बता रहा हूं, तो अभी आपने दिमाग में एक Hypothesis बना ली कि ये जो प्लेयर है ये सिर्फ एक स्टेप आगे फॉरवर्ड चल सकता है, अभी आपने दिमाग में बना लिया, लेकिन थोड़ी देर बाद देखा कि नहीं वो ऐसे डायगोनली भी चल सकता है, तो आपने दिमाग में करेक्ट कर लिया, नहीं मैंने जो स्टेटमेंट अपने दिमाग में बनाया था लॉ कि ये हमेशा एक स्टेप आगे चलता है, ये वाला प्लेयर, ये गलत है, ये आगे भी चल सकता है फॉरवर्ड और डायगोनली भी चल सकता है एक स्टेप। तो इस तरीके से आपने अपने आप को रेक्टिफाई कर लिया। फिर आपने पूरा गेम देख लिया, आपने देखा कि ये बस इतना ही चला है, तो आप अपने दिमाग में बना लिए कि लॉ है। बाद में उसका वेरिफिकेशन फॉल्सिफिकेशन और गेम में भी होगा और सिनेरियो में भी होगा, तब जाके वो फाइनल लॉ बनेगा। बट स्टिल आप Hypothesis से लॉ इसी तरह से बनाते हो on the basis of observation, और बार बार उसको चेक करते रहते हो एक्सपेरिमेंटेशन के थ्रू। तो Hypothesis एक अनप्रूवन स्टेटमेंट होता है वेरिएबल्स के बीच में। जो, जो साइंटिस्ट होते हैं वो Hypothesis बनाते हैं लॉ बनाने से पहले, फिर उसको एक्सपेरिमेंटली चेक करते हैं। ये एक टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन, टेंटेटिव का मतलब ये चेंज हो सकता है, तो टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन बना लिया जाता है, बाद में देखते हैं कि वो सही है कि गलत है, चेंज हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तो टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन होता है।